पुट्स उतने नहीं दिये जितने की उनको देने चाहिए थे, उन्होंने इसलिए नहीं दिया, क्योंकि उनके लिए इसकी जरूरत नहीं थी, वे जिस स्कूल में पढ़ रहे थे, तक्ति पट्टी वाले स्कूल में, वहां कर वे हिंदी गरित पढ़ करके, मुनिस्पिल बोर्ड वाले स्कूल में, हिंदी गरित पढ़ करके, वह पास हुए जा रहे थे, उन्होंने इसको कंसीडर ही नहीं किया, तो आप क्या करोगे, कि आप सोशलाइजेशन प्रोसेस की स्टडी करोगे, इस प्रकार की सामाजी करन की प्रक्रिया में उनका सामाजी करन हुआ, इसे कैसे कह दोगा उनका नमबर कम है, उसे कैसे कह दोगे उनका नमबर जादा है, इंग्रिश बोलनेवालों के बीच में रहकरके इंग्रिस चलती है, जहां वहां से खिश के हिंदी शुरू हो जाती है, ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए, कि सोशलाइजेशन प्रोसेस रामट हो Socialization की Process की चर्चा करते हैं लक्षय के अंत में हम इस शुचा में क्ल्ट्रेल ट्रांस्मिशन की बात करेंगे और इसमें इस पर आगे और चर्चा करेंगे अब बात आती है काल्चर साइकोलरिय और तही जासे कि हमने आपको बताया था कि करते हैं सिंबल और उससे हमारे पास क्या होती है प्रिस्टाब्रिज नॉलेज प्रिस्टाब्रिज फाक्ट और उसके आधार पर हम सांस्कृति की व्याख्या करते हैं कल्चरल साइकॉलजी में हमारे पास जो फार्मर पूर्वस्थापित कथ्यों होते हैं हम उन पूर्वस्थापित पूर्व कथ्यों के आधार पर ही उनकी हम व्याख्या करते हैं उनका हम निरूपन करते हैं हमारे पास इस तरीके के अनेक हमारे पास इस तरीके के अनेक हमारे करते हैं और उसके आधार पर कारियों करते हैं लेकिन इंडिजनस में क्या होता है अर्थ मिलता है और उन अर्थ के आधार पर व्याख्या करते हैं अर्थ कहां से मिलता है अर्थ समाज से मिलता है मैं आपको छोटा सा एक्जामपल दूँ यह नूकला फामिली और तुसरी चीजी आती है कि हम भी रहा रहे हैं मौसी का लड़का भी रहा रहा है गोरकूर के समाज में अब इधर तो भगवान रहने क्या होगा नहीं निकलती थी घर के बाहर अगर घर में इनलाज हैं तो बड़े लोग हैं तो बिना सर पे पलू लेकर के बाहर निकलती थी और गली क्रास करते ही सर से पल्लू आटोमेटिकली हट जाता था और वहाँ पर आते ही coming back from the college जैसे वहाँ पर पहुंचती थी अपने आप पल्लू सर मतला अपने आप जो खरके आएगा ये पल्लू जो है अपने सर पर ले लेती थी indigenous explanation उसका ये है कि वो समान करती है लेकिन यहाँ पर जहाँ पर हम है ऐसा पल्लू लेने का कोई चलन ही नहीं अगर कोई यहाँ पर मैं इमेजिन ही नहीं कर सकती कि बढ़े गर की छोटे गर की मजले गर की कैसी भी हो वो बढ़ों को देख करके पल्लू लेंगे नेवार कभी न कोई पल्लू नहीं लिया सामान्य है पल्लू लिया कैसी है तो गमार जैसी पल्लू ले रही है उधर क्या पल्लू लिया बहुत अच्छी है कितने ढीट है इसको बिल्कुल आँखों में इसके लज्जा नहीं है पड़ों की यह क्या कर रही है कि बिना पल्लू के जा रही है तो यह जो व्याक्या है इस व्याक्या के आधार पर क्या होता है कि यह इस क्रेंट बाइड सुसाइटी सोशल नाम तो प्रशा करता है समाज और सुचल नाम भी कहां से आते हैं वो भी समाजी बनाता है तो ऐसी दो चर्चाह होती है They are the point Of indigenous psychology To be discussed Culture के धरातलपा हम जब बात करते हैं तो Cultural psychology होती है और लोगों के बेवहार की जब बात करते हैं तो इंडिजेनल psychology ऐसे होता है अभी हमने आप से कहा कि वह बेवहार कर रहा है चुंकि उसकी संस्कृति में ऐसा है इसलिए वह ऐसा व्यवहार कर रहा है वह ऐसा व्यवहार कर रहा है तो उसकी संस्कृति ऐसी होगा कि दोनों में अंतर देख से खलते हैं है एक यह है कि संस्कृति देखा दूसरा संस्कृति बेवार से संस्कृति जो है इसका आता है अब है कल शां पर चलता है कि विचार पर चलता है समाज में उसका विस्तार है लेकिन कैसा है अभी मत भूलिया शब्द को वह अमूत रूप से कारे करता रहता है लेकिन जब हम इंडिजनेस की करते हैं बात तब क्या होता है या बेवार में होता है या प्राक्षिस में होता है या देशच तरीका है और यह क्या होता है या अधिकतर अगर आपको इंडिजनेस पे काम करना है अगर आपको इंडिजनेस साइकोलोजी में कुछ आगे बढ़ लोग समाज में जाएंगे, folk culture की study करेंगे, आपको तब पता चलेगा, indigenous जिन्दा है तो वहीं जिन्दा है, बाकी जगा तो सब क्या हुआ, कॉक्टेल हो गया, बाकी सब दिमाग में गरबड़ गरबड़ हो गया, लेकिन जब हमने चर्चा किया, अपने विशेष जगा का, व वह क्या है, हर जगा की indigenous culture अलग अलग है, हम आपको बताएं, हर जगा का indigenous culture अलग अलग है, और जैसे जैसे हम cultural span बढ़ जाता है, दूसे दूसे संस्कृति में एक culture होते हैं, वैसे वैसे हम क्या करते हैं, अपने culture से, अपनी indigenuity से, हम दूर होते, चले जा रहे, आज दो-चार दिन पहले, हमारी मेड के घर में लिंटर पड़ रहा था, गाम का भोजन था, उसने चुट्टी लिया, मैं में नहीं आऊंगी, सुबह, पूरी, सबजी, आम जाने क्या क्या बना, पूरा गाम आया, लिंटर जाने मिस्त्री मज मजदूर, पूरे गाम ने खाया, शाम को चावल और नौनमेज बना, और अस्थे खासे में बना होगा, और सब ने खाया, करे दी करें हमारा दस बारा हजार रुपिया, उसमें लग गए, अब यह देखिए, यह लोग संस्कृत बनी हुई है, लेकिन, आप लोग खुश सो रीती है, ना, फिल्कुल नहीं है, हम लोग लाज, कहीं कोई कुछ न कहे, उसकी संस्कृत में नहीं होता है, हमें कोई क्या कहेगा, और हम क्या करते हैं, तो जितना जितना हम काव में जाएंगे, जितना जितना हम लोग में जाएंगे, जितना जितना हम फोक में जाएंगे उतना ही क्या होगा कि हमारा लोग ज्ञान हमारा हमारे में जीवित बना रहेगा संस्कृत किस पर चलती है विज्ञान पर इंडियेस किस पर चलता है लोग उपर मस्ता है कि सब्सक्राइब है अब होता है और एंडिजनस में कॉण्टीटेटिव का थोड़ा ज्यादा स्थाने बनता है यहां पर प्छिए क्वालिटेटीव सब्सक्राइब होती है और यह चलता है यह जनसंख्या इब यह पॉपुलिशन पर होता है हमने उसे बाज्म पू के ऊपर कार्य करना है मजब जाए मीमिदेगी हैं करता है कि क्या है क्या करते हैं अब क्लक्राओं को मिला करके देखते हैं तब क्या बनता है में क्या है बिलिफ बिहेवियर आदि क्या है इसे क्या करते हैं कि इसे क्या करते हैं इसमें जब आप लगाते हैं क्या करते हैं आप लगाते हैं तो आप इसमें क्वांटिटीटिव करते तीसरा जो प्रॉस का आता है वह अधिकतार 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 क्लच्राइब में इसमें भी पर पढ़ए हैं कि अधिकतार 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 क्या होता है कि वह वाहत्रात्मक्षोध ही उसमें आगे बढ़ए जाते हैं अब बात आती है ठीए फोस्ट्री अधिकर्व कि अगणा को समझने के लिए आपके पास तीन तरह के उपागम आने चाहिए एक उपागम दिया वायटिंग ने तूसा उपागम और शूदरर और बार्नी ने तेन तरह के सबसे पहले बात हैते इगोटिजम आल्रुइब मैं और हम आई एंड वी यानि हमारी संस्कित मैं क्या हूं और मैं अकेला क्या हूं समाज की क्या है आर्ट्रूइज्म परोपकार की बात हम नहीं कहते हैं यहां पर मैं और समाज वाईटिंग ने यह कहा कि एक तो जो अपने अंदर समाहिacht संस्कित रही केवर उतने की ही चर्चा और दूसरा क्या हुआ दूसरा हुआ कि समाज में जाकर के हमारी संस्कित कितने संस्कित गूर्ब सब्केद यह की चाहिए तो यह दो तरह की अप्रोच जो होते हैं इससे हम साइकोल्ज को समझते हैं अगला जो आपनी मैं मेरी अपनी मेरी ओरिजिनालेटी जो कुछ भी है वह मैं हूं और कलेक्टिविजम जो सम्मूव है मैं स्वर्यम में मैं सम्मूव हूं मैं स्वर्यम में मैं सम्मूव हूं मैं तो दोनों में रहा लेकिन दोनों में जो मैं का कार्य हुआ कार्य करने के पद्धति कार्य करने के तरीके में क्या हुआ अंतर आया और यह कि जब तक घर में रहते हैं अपने कोटर में तक हमारा कोई विकास नहीं होता नंबर एक हम किसी भी चीज़ को नहीं जानते हमारे पडोस में भी क्या हो रहा हम जब समाज में जाते हैं तो हम अपने को भूल कर समाज की गतिती को देखते हैं समाज की गतिती का ज्यान प्राप्ट करते हैं कि य कि अवशक्ता University meme को सिद्ध करते हैं हमारा मैं फिर उपर आ जाता है कि मुझे को कैसे शिंदध करना है तो यह एक तरहिके से खुफट है यह e inappropriate बताता था आदे घंटे पी जैसी आती ओलन इसे तरीके से हमारा भी दोलन होता रहता है। बाप करें मैं इगोटिस्टिक हूँ आर्टिस्टिक नहीं हूँ, मैं इगोसेंट्रिक हूँ, सोशोसेंट्रिक नहीं हूँ, मैं इंडिविजिलिस्टिक हूँ, मैं कलेक्टिविस्टिक नहीं हूँ, हर व्यक्त सब कुछ होता है, हर व्यक्त इसमें सब कुछ होता है, उसके सब कुछ होता है लेकिन इस्तिती क्या है कि समय आनुसार उसकी भूमिका बदलती रहती है और जैसे भूमिका होती है वो खुद नहीं आता अपना अंडणी पंड़ी ले करके वह अपने आप वहां पर खुद को पाता है वहाँ पर क्या होता है? वहाँ स्वयम को वहाँ पर पाता है और ये क्या होता है? कि अलग अकेला वहाँ रहता है, समू में रहता है और सवाल उड़ता है अपने को इनलिसिस करने की, अपने को बचाए रखने की और अपने संस्विति को बचाए रखने की तो यह जो कार्य है यह तीनों अप्रोच के अंतर को बताता है अब हम बात करते हैं काल्टिरल एंट्रोपोलाजिक सांस्कृतिक निवन्ष शास्त्र इसको कहते हैं मैं आफ लाइन होती तो मैं ब्लैक बोर पर आती एंट्रोपोलोजिकल स्टडीज जो होती है कि मानोंव वहार की शक्र मानों के जन्म की मानों के विकास की सब existah सब अलग होते चले गए लेकिन मानोय शास्त को एंट्रोपोलोजी को हर इंवस्ती में वह आदर वस्त तम मानोय प्लेस नहीं मिला जो उसको मिनना चाहिए था लेकिन अब बहुत से इंवस्ती में ऐसा है जहां पर खुल चुका है मेरे रिटार्मेंट के पहले मुझसे यह कह आगया कि एंट्रोपोलोजी खोलना है प्लाने प्लाने कोलेजेस में आप दीन आठ आपके देखिया यह मैं गई और मैंने वहां पर खुला वहां पर फॉइंट किया तो यह कि मानोय सास्त्र का जानना मानोय स्थास्त्र को समझना बहुत ही आवश्यक है अब इसमें करते क क्या है सबसे पहले बात आते ही हुमन डाइवर्सिटी है हम कहां अलग है है हम अलग है ही नहीं हमारे पास हाथ पर ना कांग सवर सब काई की जैसा है लेकिन नहीं काल्चिरल रास कल्चिरल इंडिजनर्स जब सब को इश को अंधु तो उस्सें ये समझ में आया कि कहीं हम सभी वह और यह हैं आपने अलग हो जाते हैं जो हमारा स्वभाव की जो हमारा विफित्व है हम तोड़ी दें के लिए हम छक ही लिकिन यहां पर क्या है कि और प्लैटफॉर्म कौन-कौन किसे किसे अलग है यहां पर इसकी चर्चा की जाती है कि साइन्टिफिक एग्जामिनेशन लुमन डाइवर्सी की जो है उसक्या कि क्या होगा उसका सांटिफ़ इंग्जामिनेशन होता है वय जानिक परिक्षन होता है अभी ये शास्त्र बनेगा अभी तो ये वी ज्यान बनेगा दिवस्ट अभी बनेगा लिए ये इसका लपी शुपश्ट तो पहले तो कहीं पर प्रयोग नहीं थे दिदे हमारे मनलु यहां में नहीं सो बारे से शुरू हुआ लेकिन देरे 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 क्या हुआ कि इसने अपने को modern anthropology के period में ला करके इसने अपने को क्या किया अपने को एक विज्ञान के रूप में इस्त्याब्लिश करना शुरू किया तो कैसे किया सबसे पहला कर यह हुआ कि म्यूजियम के स्थापना हुई अगर हम शुरुआ से देखते हैं तो सबसे पहले कॉल्चिरल म्यूजियम बना पहले के संस्कृती और आज की संस्कृत में कितना अंतर है या देखा जाए या देखने के लिए इंडिया में तो उनकी स्थापना हुई जिसमें जो नया मास है आप लोगों के जैसा या हम लोगों के अब हमारे लिए पुराना है आपके लिए तो आदिवाशी जैसा होगा तो आप लोगों के लिए तो हम ही लोग पुराने हैं तो क्या होगा कि उसमें जो नया मास है उसको दिखाया ग कि निकिन रस्पक्त में बदले और कितना हम बदले हमने इसको किया और किसमें चेकिया हमने इसको चेकिया मूजियम में जा करके इसके बाद यह बात आई कि फिजिकल कंडीशन्स को अब देखिए इंडिजनस से कैसे अलग हो गया फिजिकल कंडिशन को चौर करने के लिए डिशनल मेडिकल वैलू सिस्टम जो थे उसका परिहार को उसको दूर कर नया अगर अगर अधरक कालियमिस तूर्शी का काणा पी रहे हैं तो हम ठीक हो जा रहे हैं लेकिन तक पैरा सीटा माल नहीं घाएंगे तक कोरोना ठीक नहीं हो रहा है वही सर्दी जुगाम जो था कि मार्च होता था सिस्टम या जब सर्दीनल का ट्रांजिशन ठाइम होता है उस समय होता है हमेशा से हुआ हम सब को हुआ तो उस समय हम्को देशी दवाया दी जाती थी दीरे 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 यह मंस्थि màyme लाया गया कि यह देशी दवाया जो है चुंकि ये इ renovation कि आपको एक चीज में बताओं जो हमारे समाज में कुछ पध्धतियां पहले से व्याप्त थी आप एंट्रप्रोजिकल सिस्टम से चलिए आप लोग अपने घर में अपने पेरेंट्स पूछेगा बिना चपल पहने चपल खोल करके घर में जाना होता था बाहर आते समय हाथ पर धोना होता था यह हमारे मैनर्स में आता था कि बात करते समय कोर्पर डिस्टेंस में करना पड़ा रहता था हम लोग कभी मुझाण के बात नहीं करते थे और अब में एक ळगा करके fijних एक लगा करके छ्टना हुआ और छ्टने का बास från आगे यह क्यों हटा मैं यह कैसे पउसे हटा कि यह क्यों हटा कि को करूना कस्में हमको यह पता गए कि हाथ पर धो आठे हम भी है खु़ों हम भुटे artık के कारण होगा और आज जब दुनिया में पटपड़े होने लगे मनुष्य पर एक के ऊपर आने लगे बहुत ज्यादा परिशान हो गए मौत का मामुरी तांड़ हुआ था फर्स से के लाहन वेब में तो हाथ पर धू करके आओ तो यह करके आओ तो वह करके आओ सो तरह की च कहा जिसको हमने विकास कहा वह सर्वनाश की जड़ने करते हैं तो ऐसे में ऐसे समय में हम क्या करते हैं कि नई टेकनोलोजी का मेडिकेशन की बहुत तरह की जब आविशकार होने लगे इसको इवडिशनरी प्रैक्टिसेज में डालागा विकास आत्म का भ्यास कहा गया और जिसके कारण हमारा जो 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 ट्रेश्नल बिलीफ से स्था था है वह हमारा बादित हो जो है वह अब क्या हुआ कि ये दौ तरीके लोग हो गए है है एक हो गए जो ट्रेडिशन को पकड़ के बैठे थे जिनको कहा जाता था लकीर क्यों फकीर और दूसरे कौन थे जो चोड़ करके विकास की दौर में आ अब दोनों के लाइफ इस्ताइल में क्या फरक था उस पर डेट आने लगा हम दो टाइम पूजा करते हैं हम सब कुछ करते हैं हम नहाए बिना खाते नहीं क्यों नहाए खाना खा लोगी तो क्या हो जाएगा अरे कुछ नहीं होगा लेकिन हम ठीशनल वेस्ट हैं आप अगनि तो आज में जा सकता है तो यह कि ट्रेडिशनल लाइफ स्टाइल वर्सिज मॉडन लाइफ स्टाइल के बीच में डू क्लैश होता है उन क्लैश का जो अध्यन हुआ यह यह हुआ आपके मॉडन एंथ्रॉपोलाजी को कॉलोनिज्म का इस पर प्रहाव पर पहले मुहल्य होते थे तो मुहल्य में एक हई स्ट्रक्चर के लोग रहते थे लेकिन जब कॉलोनी बनी तो विभिन कल्चर के लोग आए और एक जगापर रहने लगे कई तरह का देखिए एक बना कॉलोनी में एक हैं अचे होती जिसमें प्रकार के सोच्ट्र स्टेटर्स के लोग मगर रहते हैं कॉलोनिज्म और जब बन प्रकार के ट्रेडिशनलस वाक्स एकस ग्रीफ सामने आए तो सब के मध्य में क्या हुआ कि कर्चिर इसपान जो है वहाद बढ़ा है पहले क्या होता था कि तोली बंथी में एक मॉला बधनौटी वहां पर खाई ब्रामर रहते हैं है हमारा जो निहाल है घरदोई में उस्ट महले की नाम था मिष्रम तोला आपर मिष्रा रहते थे तो मिष्रम का कल्चर रहा हुआ घ कि नहीं कि पहले कि यह कि आप पूछ कर बैठाते थे अब बैठाने के बाद भी जाती नहीं पूछता क्यों कि अब यह सोशल बैंग है तो यह पाया गया कि युमन डाइवर्सी जो है वह बढ़ते चला गया अब और चीजें बढ़ गई तो सब कुछ गया सोसाइटीज बन गई अब societies बन गई, अब apartments बन गए और तीन कमरे में रहने वाले बगल वाले से जितना ज्यादा जूड़ गए अपने रिष्टदारों से तूड़ गए, मजबूरी थी हम भी तो में रिष्टदारों पास नहीं, ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे कारेभार का विस्तार हुआ, तो हमको अपना original, ancestral छोड़ करके हमको कहा आना पड़ा, हमको समाज के दूसरे संस्कृति में आना पड़ा, और वहाँ पर जीने के लिए हमको उनकी संस्कृति के विन आयामों को अपने में समाहित करना पड़ा, जिस प्रक्रिया को एकल्चरेशन या संस्कृति करना कहते हैं आग एक ही कक्षा में आपको बताया जाएगा, अब यह है कि उन्नीसमें शत्री का उत्तरार्थ में, एक मौनों विज्ञानी एक anthropologist हुए, social anthropologist के जो संस्थापक थे, उनका ना था James Fraser, James Fraser ने questionnaire लिया, और questionnaire का प्रियोग करके, प्रिस्टनावली का प्रियोग करके, उन्हों उसमें क्या था, minor, custom, religion, superstitions, stereotypes, prejudice, बड़े तरह की चीज़ ने थी, और उनके आधार पर यह देखा गया, कि जो कॉलोनी में आये, और जो अपने मूल स्थान पर थे, दोनों में कोई अंतर आया कि नहीं आया, बड़े आपको बड़े राज की बात बताऊं, पुरी क्लास में एक राज की बात आपको बताऊं, जब व्यक्तित, मेरा जो विचार है, personality का development, behavior paradigm का विकास, उन्नत के रास्ते, ये सब तब तक नहीं खूलते हैं, जब तक आप अपनी birthplace नहीं शोलते हैं, birthplace पर बहुत चीज फ्री में मिल जाती है, में कान कान में रहना, that's different thing, लेकिन जो विकास के paradigms हैं, विकास के दोर्स जो हैं, जो हैं महीं खूलते, तो कि जब तक आपको समुदूर में नहीं धक्का मारा जाएगा, तब तक आपको तरना नहीं आएगा, तो ये जो colonism जहर इतना बड़ा बन गया, तो उसी में छोड़ी-छोड़ी townships बन गई, लक्षन का गोमते नहीं कर देखी, अपने आप में एक शहर है, कान में को town बना हुआ है, तो ये क्या है, इसको हम क्या कहते हैं, ये क्या है, ये आपके modern anthropology का विकास हुआ, इसके बात बात आई professional anthropology जिवसाइक जिवान शास्त, इसमें क्या हुआ, रॉइल अन्थे पराजिका सोसाइटी ने पहले, रिसर्ष मोनोग्राफ खोड़ा, जिन्होंने एक बनाया, अपने जितने अध्यन किये थे, सबको कंपाईल करके, एक बुक के रूप में निकाला और, उसके पात, निरंतर सिद्धान्त मनते रहे, निरंतर उन पर अभ्यास होता रहा, लगातार उस पर चलती रहीं, और यह हुआ, कि 1926 के बाद से, एंट्रिपॉर्जिकल रिसर्चिस ज्यों है, वे क्राम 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 से बढ़ते गए, और उसमें, वो रुके नहीं, वो आगे बढ़ते और ठियोरी और प्रैक्टिस में अंतर देखा गया, और उस अंतर को, उस गैप को पाटने की कोशिश बहुत ज़्यादा की गई, कुछ लोग जो अंत्रिपॉलोजी वाले हैं, कल्चर में काम करते हैं, कभी लगता कि साइकोलोजिस्ट हैं, उन्होंने कल्चर में, कल्चर वो अंकल्चर अंत्रिपॉलोजिस्ट हैं, लेकि इन्होंने मनुविजान की फील्ड में अपना बहुत ज्यादा नाम दिया, एक थे क्रोईबर, एक थे बास, इन लोगोंने इस्टॉरिकल डेटा और वर्तमान डेटा को लेकर देटावेस डिकान किया, और उसके आधार प अंतर है, अब बात आती है, इद्निसिटी की, इद्निसिटी में हम क्या करते हैं, मनुष्य वक्त संस्कृति का संबंद, इद्निसिटी एक वक्त विवहार है, जो मनुष्य अपनी संस्कृति से संबंद हो करता है, और यह जो पना, यह था निवांशास्त, अंटोर तरदी त। मानोशास्ट्र था, मैं गलब रहता कई मानोशास्ट्र था लेकिंड यह निवांश सच्छा के नाम से इद्नोग्राफ़ी माना जिसमें कलुटर इलेट्ट बिहीवियर की बात की गई गई जो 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 जिस बैवहार से कल्चर स्पेसिफिक तरीके से जलगता था कि कुछ ऐसे हैं कुछ ऐसे होते हैं जहां पर आप किसी भी तरीके से के उस संस्कृत को रिफ्लेक्ट होने से नहीं बचा सकते कुछछी जगा इंपा संस्कृत यह हमारे दूश्म true मैं लोग के में लिए जाएंगे कि वहां पर हम संस्कृत को क्या करते हैं कि हम संस्कृत से देखे लेकिन यह चीज जो है यह इद्निसिटी में हमारी संस्कृत जो है वह उभर-उभर करके सामने आती है निकला तो यह एंथ्रोपॉलोजी सही है और सिस्टमेटिक एनल्सिस ऑफ उनके आधार पर यह कार्य करते हैं वे कौम से काल्सिरल गोचर है वाट आई काल्चर फेनोमेना विच इस स्पेसिफाइदा बहिए जिसके आधार पर और विशिष्ट हो जाता है इसके लिए कार्या कि आप बात आती है कि इड्नोग्राफी जो है वह एक तरीके से मानिय तो सोशल रिसर्च है तो इसमें ज्यादा फरक नहीं आता है तो इड्नोग्राफी में क्या होता कि है तो ये सोशल लिसर्च ही ये व्यक्त के वैवहार को समुव के वैवहार के साथ जोड करके उसकी व्याख्या करती है और उन चाल्चर इस तरह करती है क्रोडिधील क्या होते हैं चुनिटीक पीक्षी क्षिजम करते हैं ऐसमें हो में अध्यान किसे करते टूप टाफिक कहीं हो टेर्ट हुलिट्रीट ट्रक्सटों करते हैं क्रांसेक्ष्ट्टेवन जнетहीं मियां झाल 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 जाए और किसे के डारी मिलती है तो उस डारी के आधार पर भी उनका विवेचन होता है तो पार्टिसेपेंट्स का अब्जरबेशन को देंगें नान पार्टिसेपेंट्स सब्सक्राइब करें दिमागी कंप्यूटर करें उसमें करते रहिए और पिर देखें कि वाट इस पैसे फीचर्स डैटाइब गिवन बाइब देम पर पटिकलर उसको ले करके अगर कारे किया जाए तो अंतर थोड़ा समझ में था चाहिए ग्राउंडेट में था ग्राउंड में होची है आपकी है यह बहुत पारंगा थैंसमें तो घ्राउंड एधियूरी मितल्ड जो होता है उसमें इसमें क्या होता है आपजर्वेशन आप डरिसर्च तो विजिटारइश जीक्रीटोरी डिपन डिपन स्थान को देख करके वहां का आग्यान देख करके वहां के गितना मार्केटिंग में जाएंगे उतना उसका अध्यन होता है इसके बाद बात आती है कल्चिरल ट्रांस्मिशन थोरी की अब हम बात कर रहे हैं कल्चिरल ट्रांस्मिशन थोरी की अभी मैं आप से जब मैंने बात किया था के एक कल्चिर का दूसरे कल्चिर में कैसे हस्तांतरन हो जाता है परिवार में तो बायोजिकल हो जाता है लेकिन बायोजिकल ट्रांस्मिशन के अलावा भी बहुत सा ऐसा कार्य होता है जिससे की हम क्या करते हैं कि हम सांस्कृतिक, सामाजिक, व्यवहारिक, अनुवज्यानिक ट्रांस्मिशन देखते रहते हैं तो जो है कि एक ऐसी प्रॉसेस, कुल्चल ट्रांस्मिशन में क्या होता है एक ऐसी process चलती है, सामाजिक आधरशांकों की आधार पर, जो, culture क्या है? abstract, abstract कभी ने भूलेंगे, abstractly क्या करते है? कि एक एक बस्त को जगा जगा से जगा जगा तक क्या करते है? उसको transfer करते रहते, अब कैसे कैसे होता है? किसके फूर होता है? उस तो जर्मता हो जाता है? कुछ परिवार में होता है कुछ स्कूल में होता है कुछ संस्था में होता है कुछ particular समूँ से होता जिस ग्रुप में आपका दोस्त अभी बहते हैं प्रियर ग्रुप कुछ धाल्मिकसे होता है कुछ मीडिया से होता है और लास्ट अट लीस्ट कुछ ऐसे होते हैं । जिसको हम सोच ले लेते हैं कुछ को पता ही नहीं चलता है और हमारे बीच में वह चीजें सामने आ जाती तो इस पर भी बहुत सारे तरह तरह के प्रयोग हुए सबसे पहले इसमें जो का बना जाता है तरह को बाहरे तरह को रचर और हमारे ईसमें जो कि प्रच के प्रुष जो खर भी तो बाहरे ताट है जो झालता है। झाल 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 पहले हमने कहा था कि जो जनम से मिल जाता है रंग रूप मिल जाता है आकार प्रकार मिल जाता है और बहुत बार जो बिहेवियर होता है जो मुद्राइं होती हैं जो आपके जेस्चर्स होते हैं ये जेस्चर्स भी आपको कहां से मिलता हैं आपको वहीं से सोचिये प्राप्त हो जाते हैं तो ये जो बिहेवियर तो अब कहते हैं कि what is biological and cultural adaptation coined in evolutionary biology the term broadly refers by the evolution of genetics or behavioral outcomes that in this organism or system to cope with externally and internally driving changes in order to survive and reproduce काम क्या है? दो survival जीना coping adjustment reproduction अपने जैसा ही एक और उत्पन करना इन दोनों चीजों में हमें किन-किन चीजों की आवशकता होती है मनुष्य को योग्य करना योग्य करके हम क्या करेंगे? कि वह उन परिवर्तनों को स्वीकार करेगा उन परिवर्तनों को वह शिरोधारे करेगा जिन परिवर्तनों के आदार पर जिन परिवर्तनों के फासोरूप वह संघर्ष कर सके और रिप्रोडक्शन कर सके यह उसको कौन कराएगा उसके जीन्स कराएगे यह उसको कौन कराएगा यह दो लोग कराएगे एक तो उसके जीन कराएगे जिसको ले करके उसका जन हुआ है एक उसका cultural adaptation कराएगा जिस culture में वो रह रहा है यानि culture and genes both go together किसी भी कारे के लिए किसी भी कारे के छोटे मोटे कारे के भी कि जंबादन के लिए आवश्य किया है कि डौनों चीजों को एक साथ रखा जाए कि कल्चर अबस्ट्रेक्ट था हमें दिखाए नहीं पड़ा लेकिन हमारा उसने हमारी जो चावी है वो उसी के पास थी और उसने कार्य किया आंतरिक रूप से भी बदा है और बाहर रूप से संस्कृत के साथ बंदे हुए क्यों क्योंकि यह एक समुदेता है संस्कृत हमको समुदेती है और प्रीजिकल एडाप्टेशन जो होता है वह हमको बालाजिकल चेंजिस देता हम दोनों तरीके के काम को अपने मन से निर्धारित नहीं कर सकते दोनों चीजें they are forcing वे हमको मजबूर करती है विवश करती है हमारे अंदर उस प्रकार के तदनुसार परिवरतन लाने के लिए और हम परिवरतन करते हैं और दोनों मिल करके हमको meaningful बनाते हैं हम दोनों लेते भी हैं करता है लेकिन यह दोनों क्या करते हैं हमारे जीवन को मीनिफुल बनाते हैं अच्छा बनाते हैं इंडिवीजुल के रूप में हमको एक इस्थान देते हैं और समाज में हमको बैठ की प्रदान करते हैं समाज में आप जाइए समाज से मिल करके रहिए फिर भी आपका आजिएटी बनी रहे और दोनों कारे जो होता है बालोजिकल एंड कल्चिरल एडापटेशन के ही कारण होता है अब ये कह रहे हैं कि कल्च रूपएक्ट बायोजिकल क्योंकि अपने समाज में रहते हुए हम अपने शारीरिक आवशक्ता के मुताबिक अपना एडाप्टेशन करते हुए पूरे भरे समाज में रहते हुए आपको जब पानी की प्यास लघती है आप पानी पीते हैं आप को जब खाने का मन करता है आपको सोने का मन करता है सोते हैं यह दिगर वात है को Clinton कौई शारीरिक आवशक्ता के मुताबिक करते हैं एडाप्टेशन जरूरी है एडाप्टेशन जरूरी है क्योंकि यही हमको दो कारे करवाता है क्या कराता है सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन इवाल्यूशन के लिए विकास के लिए यह दोनों जीज़ें आवश्च रखाएं यह दोनों चीज़ें आवश्चक हैं यह दोनों करना पड़ेगा तब जाकर कि जो विकास की शर्त है वहां पूरी होगी तो इसके लिए क्या किया जाता है कि हम अगली बात यह हैं कि हम बहुत तरीक अच्छा एडाप्टेशन करते रहते हैं करते रहते हैं करते रहते हैं लेकिन जब हमें जरुवत पड़ती है हम उसको तब निकालते हैं डालते रहते हैं जब जरुवत पड़ती है तब निकालते हैं एकॉर्डिंगली हम क्या करते हैं कि हम adaptation भी एक abstract process है पता नहीं चलता हो जाती है और जब adaptation हो रहाता है तो जब जरुवत पड़ी तो निकालता है कैसे निकालता है बेवहार से behavior physiological और structure तिन तरीके से तो behavior क्या हुआ response response के प्रतक्रिया निकालता है इस रॉजिकल बॉडि प्रॉसेश डाट है सब्सक्राइब करता है तो बहुत हो रही है ताटा लेकर चलते हैं तो बहुत हो रही है दूप में बैठते हैं अधि आधिक ने कोई को बैठना आई डोंट निकोए बैठेगा सब परेशान हो जाएंगे जरासी मजबूरी में भी नहीं बढ़ सकता जाड़े में पूरे समय बैठे रहते हैं तो यह जो कारी है यह क्या है यह प्यास लगी भूख लगी भोजन किया थोड़ा हम अड़ेस्ट करते हैं फिर बात आती है मोटीव वाली बात उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम खाही लेते हैं हम पहले नीन को थोड़ा टालते हैं फिर सो ही लेते हैं तो यह हमारे जो सारी अक्तिविटीज हैं फिजलोजिकल में आती हैं अब फिर आती है इस ट्रक्चरा सं रचनात्मक किसका किस तरीखे का व्योहार है इंडिविजियल डिफरेंस के बाद मैंने कल की थी कभी भूला नहीं जा सकता इंडिविजियल डिफरेंस का अपने स्ट्ट्रीक विश्चिता या भी कौन से एक्स्ट्राइब जिससे यह कहा जाए कि आपने कारे आपने किया तो इस ट्रॉक्षिरल डिफरेंस फॉंक्शिनल सिमिलरेटी यह कारे जो होता है इस तरीके से हम कर्षेड अप्टेशन को बताते हैं फिर आगे इसमें क्या होता है स सिस्टेमेटिक मॉडिफिकेशन होता है जैसे डेवलप्मेंटर साइक्वालजी पढ़े होंगे जैसे सिस्टेमेटिक उत्तर विकास होता है उसी प्रकार से परिमार्जन भी जो होता है वह क्या होता है एक पोटोकूल से होता है एक सुनियमन से होता है और सब के साथ होता ह में होता है म pane साथ १टा में विकास होता है संदर्व में性 होता है हर संदर्व हमारे लिए नहीं आधका संदर्व लेगान भच्छें व्युवार केलते थे तो वह उनके लिए था पहले छोटी महों गुडिया केलती थी संदर्व था आध आतके संदर में कोई लड़की गुरिया नेखेख सती गुरिया अगर आती विए गळिया डॉल तो मास को इन माजंटाफी घरणी है औरुसकुनिघm हां हैं पångभता है अनुभा में values जुड़ते रहते हैं अनुभा में mood जुड़ते रहते हैं और ये दोनों चीजें मिल करके क्या करते हैं कि संस्कृति को आगे ले जाती है संस्कृति को हमसे बढ़ाए जाता है और संस्कृति के संस्कृति के स्वरूप को वे इसके द्वरा इसके आधार पर बढ़ाते अब बात आती है बीईवियर जैनेटिक्स की बात आ रही है बहँ हरिक जैवी की क्या होता मनुष्य क्या है जब हम मनुश्य की बात करते हैं रिटी और इन्वार्मेंट का मनुश्य का रेटी और इन्वार्मेंट का दोने मिला करके उसका गुड़नफल है गुड़नफ़ क्रास प्राड़क्ट है यानि व्यवहार को जेनेटिक फैक्टर और इन्वार्मेंटल फैक्टर दोनों जो हैं वे मिल करके प्रभावित करते हैं और यह जो है व्यक्त को यह दोनों करते क्या हैं यह कैसे प्रभावित करते हैं यह इन्फॉर्मेशन देते हैं जितना ज्यादा हमार पास सामवेडिक sensory inputs होंगे उतने जादा हम रिच होंगे और जितने रिच होंगे उतने ही अच्छी हमारी response होगी कभी कोई कहता है कि उसके पास शब्द नहीं पहले एक हमने study पढ़ी ती याद आ रही आपसे बात करते का थे बेसल बनिस्टीन की बेसल बनिस्टीन ने लैंग सिर्बान इस्टीन का जो मज़ूर मिस्टी होते हैं और उपर क्लास टीचर वैसे मदा टीचिंग जोते आं उनके आध्यं में चोटे Most huhlo लेकिन जो उससे आगे बढ़े लेकिन जो उससे आगे बढ़े जो वाइट कॉलर थे जो अच्छी नौकी में थे जिनके पास एक्सपीरियेंश इंपूर्ट्स बहुत ज्यादा थे उनके पास क्या हुआ कि उन्होंने नाउन प्रोनाउन एड्जेक्टिव वर्ब सब के साथ का तयोग किया सच्छी कसा बताऊं वहाँ पेपर हमको हमारे प्रातरस मरणी गुरुद्योग प्रफोसर गीश्व मिश्वदी ने हमको एक यह पेपर और मैंकार्थी का पेपर दिया बोले इस पर गाम इसको पढ़ो खुब पढ़ो और उसके बाद रिप्रेजेंटेशनल प्रासेस पर उन अब यह जो बात हम कह रहे हैं कि जिस तरीके से ना उनके जीन्स में था ना उनके बातावरण में था तो उनका जो बिहेवियर जैनेसिस था वो उतने में ही घुम घुम रह रहा था जो घरिलू मैला हैं घर दुआर जाड़ू पोशा कपड़ा लगता फैशन मेकप पादर से ज़्यादा बात नहीं करती हैं सर्विस क्लास के पास इसकी मातरा कम होती है हालां कि सब चीज़ों कि जैसा आपका जैनेटिक ट्रांसमीशन हुआ जैसा आपको इन्वार्मेंटल एंविस्ट्री मिठिट या इन्वार्मेंटल स्क्यार्सिटि मिरी डोनों का जो ख्रास प्राड़क्ट हुआ वह आप हुए और आप क्या हो जाका बेबाद हुआ तो इन चीज़ों को मद्द के नजर करते हुए हम यह कह रहे हैं कि relationship between genes and environment इन में एक सार्थक relationship आपको सकारात्मक दिखाई पड़ेगी जैसे इंवाल मैं इन इस वा आगए जैसे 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 जेनिट्लिश आई वह इनकि रुछषुश्ष के लिए आगे tahu जब जैसे नहीं करना चाहता और उच्य मेर्शाइब जहाँ ने करता है और से ज़ादा वह नहीं कर पाता था प्रक्ति संपोशन परिकल्बना राइन olmas नच्छर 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 वे लहारी क्षमता नच्छर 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 नच्छ कि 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 तरह कि थी और इन्होंने mental faculty की चर्चा की थी इन्होंने विन्मानसिक शक्तियों की चर्चा की जो यह हम अच्छा में पढ़ते हैं तो यह चैप्टर वाइस सब बटे हुए हैं उन चैप्टर इसके आधार पर वो mental faculties थी जो व्यक्ति को प्रमोट करती हैं जो व्यक्ति को सर्वाइब कर करना सिखाती हैं reproduction की बात हम यहां पर नहीं करेंगे तो व्यक्ति को सर्वाइब करना सिखाती हैं उन्होंने पहचाना ही तो शुरू से सबके पास सब कुछ था लेकिन ऐसा ऐसा यहां पर होता है या किसने बताया दार्विन के विजक विकास के अविकर्पना की आधा पर इनको बताया और इन्होंने मेंडल के नियम के भी चर्चा की इन्होंने मेंडल के नियम के भी बात की और चोटी मतर बड़ी मतर बाला जो उनका उस प्रयोग के आधार पर आम आधार आपको पढ़ा होगा चोटी मतर बड़ी मतर बाला उन पर भी इन्होंने काम किया बिहेवियर जेनेटिक्स में उन्होंने वे सब चीजने ग्राण की बिहेवियर जेनेटिक्स में उन्होंने जितनी भी मेंटल फैकल्टीज थी इन्होंने सारी मेंटल फैकल्टीज का अध्यन किया इंटलिजेंस, मेंटल प्रॉसेस, पर्सनाल्टी, साइको पैथोलोजी, डिप्रेशन, स्टीरोफर्णिया, आदि, बहुत तरह की चीजें हुई जिनमें की उन्होंने अध्यान किया। किसके तरह के अध्यान हुए, कहां कहां पर हुए। कहन्यों को तो साइन्टिफिक लैब हमारे विलहन वोंट ने इधर बनाई थी, हमारे मनो विज्ञान में। लेकिन ऐसा नहीं था। हमारे पास इन्होंने भी बहुत तरह का एक्स्पिमेंट किया। इन्होंने lab work भी किया प्लस, field work भी किया। Lab work, field work आज बहुत तरीके के इन्होंने कार्य किये, और जिसके आधार पर उन्होंने heritage और environment के बीच के ये जो अध्यान हैं, उनको push करने की चेस्टा किया। इसके बाद इसके अलावा शियर लाब एक्सपेरिमेंट्स वाइसे भी बहुत सारे प्राक्टिकाउस हुए जो नियंत्रित अवदशामें किया जाते हैं और उन्होंने वाइसे भी कार्य किया है। हम जब बिहेवियर जेनेटिस की बात करें और जेनेटिक डेफिशियंसी और जेनेटिक डिफॉर्मिटी के काराण उत्पन हुए प्रतिफल की चर्चान ना करें तो यह मेरे विचार से समीची ना होगा। तो बहुत से आनुवांशिक रोग हैं जो क्राम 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 से पिढ़ पिढ़ आते रहते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि एक पिढ़ी से दूसरे पिढ़ी में आवें। कभी ऐसा भी होता है कि एक पिढ़ी के बाद वो किसी पिढ़ी में दिखाई पड़ते हैं। चोथी पिढ़ी में लिखाई पड़ते हैं, वे उस पिढ़ी में नहीं दिखाई पड़ते हैं। कुछ ब्रेवहार हैं ऐसे, जैसे की कहाजाता है, जैसे मिर्गी है, मिर्गी जैनटिक है, ये वहां से प्राक्त होता है। मैं कुछ अनुवांशक लोगों की भी चर्चा करूँगी, और कुछ व्यभार की भी चर्चा करूँगी, जो अनुवांशक हस्तान्थरित होते हैं, डाउन सिंड्रोम, यह भी एक ऐसी बीमारी है, जो वइंश से प्राप्ट होती है, सिस्टिक फाइब्रोसिस यह भी वह इंसे में होता है उससे बढ़ता है वीक मसल्स ठकान हो जाना इनीमिया इस तरह की जो बिमारिया होती है यह वहां से आती है ना केवल बिमारिया ही बलकि मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे अब चुब के पैथलाजी की बात आ रहे तो फि करके हम समापन करेंगे कहा जाता है कि जैसा बाप वैसा बेटा कहा जाता है अर्था पिता के गुण पुत्र में ट्रांस्टर हो जाते हैं जनरल यह तब नहीं कहा जाता है जब पिता जी बुधिमान होते हैं और बेटा बुधिमान होता है यह तक्रीवन तब कहा जाता है जैसे मां वसी ठीए यह तब कहा जाता है जब परवर्ती पीडी ए लड़के की वह कुछ गड़बरी करते है रहे पने माई जैसी तो होगी रहे पने पिता जैसा तो होगा उस-समाइए यह नहीं कहा जाता है कि यह कहीं और से, की बात हमने किया है सब बात ने कर चुके हैं लेकिन हम इस बात को बिलकुल निद्धान देते हैं कुछ उसका अपना भी होगा लेकिन कुछ ऐसा होता है कुछ भाव ऐसे होते हैं पुर्ध वात्सल्ड गुद्धी और उपकारिता आधर्शवाधिता ऐसे निगेटिव मुस् पाजिटिव भी आते हैं निकेटिव भी आते हैं दोनों तरकी चीज़ें जो हैं वहार व्यक्ति में ट्रांसफर होती हैं तो क्या खाली हम ट्रांसफर की बेस्पे रहते हैं या एक प्रस्णा है तो क्या हमारा विवार ट्रांसफर की ही बेस्पे रहता है तो समाज का क्या तो हुआ उसका डोनों से घ्राए करते हैं दोनों कि मिल करके कार्य करते हैं तो हम कुछ अपने पूर्वजltum करते हैं कि कुछ हम समाद से करते हैं लेकिन व्याथ दोनों मिला करके में अपने हिزाब से करते हैं क्योंकि हम क्या हैं । तो अगर हम को करना चाहें तो हम यौ जो शोद हुए जो suck synthes वे तो है नहीं तो भी घ्यानिक नहीं एक्सपरिमेंटर्टा प्रनी बहुत शे प्रकार प्रकार के अध्यान करते चले गए व्यक्त्री का महत्व हमेशा रहा और व्यक्त्री ने वही किया जो प्रणी जो वह चाह रहा था लेकिन वह चाहना जो थी उसकी चाहना दो चीजों से गवन हुई उसकी आंतरिकी से जो उसको अपने बड़ों से जन्र के पहले प्रात्त हुआ और जन्र के बाद उनके व्यवहार अप्यत्यक्षी रूप से उसके बीच में ट्रांसफर होते रहे नमबर दो और नमबर तीन सबसे वड़ी बात यह है कि उसका अपना व्यक्ति उसका अपना समाज कैसा था और वह खुद कैसा था सब मिलाने के बाद व्यक्ति जो बना वह सब के समक्ष आया इससे सिद्ध होता है कि व्यक्ति जो है वह समाज का और आनुमाशिकता डोनों का एक ऐसा क्रास प्रॉड़क्ट है जो अपनी बुद्ध से जगता कि मुझे आज के दिन केवल इतना ही कहना था था थैंक्यू थैंक्यू वेरे मच जिस किसी को कोई डाउट या कन्फूजन हो मैं से कुशन कुछ सकता है कि मैं लगता है किसी का कोई कुश्चन नहीं है जा तो सब समाज में आगा या तो कुछ समाज हो नहीं आगा तैंक यू सो मुझ मैं एपट प्लेजर तो लिसन तो यू थैंक तैंक यू मैं थैंक यू मैं तो फिर अपने साइट से अंड कर रहे हैं कर दीजे ऑंक थैंक यू मैं थैंक यू झाल झाल झाल